नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। देखिए, आप हम अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए, ये आर रेलवे NTPC 2016 में जो पेपर हुआ था वही पेपर हम आपके सामने ले आए हैं कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है, पचहत्तर सौ रुपये पर दो वर्ष चार महीनों के लिए बारह परसेंट बारह प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज निकटतम रुपए में ज्ञात करें। इस ब्याज की गणना वार्षिक आधार पर की जाती है। तो इसका आंसर है दोस्तों पहले का ए दो हज़ार दो सौ चौरासी रुपये। जिन्होंने आंसर दिया था वो दूसरा दिया था, लेकिन आंसर ए सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हम देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त के थक्के बनाने में महत्वपूर्ण नहीं, तो इसका दोस्तों आंसर है विटामिन दूसरे का है vitamin B twelve. B twelve जो है ब्लड को जमने में मदद करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यापार अपने सामान पर क्रय मूल्य से 20% ज़्यादा अंकित करता है, यदि वह 5% की छूट देता है तो अंतिम प्राप्त लाभ का प्रतिशत ज्ञात करिए। तो दोस्तों इसका आंसर है दूसरे तीसरे का बी। इसको सॉल्व करिएगा, नहीं होगा तो हम आपको सर ये सारे क्वेश्चन का एक वीडियो अलग से दे देंगे। आज हम ये बस देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, A B C D series का, A I Q B J R C K S D L T. तो पहले ए है, ए का नंबर आई है, वन है, आई का नाइन होता है और क्यू का सत्रह होता है। तो एक नौ आठ, इसमें आठ का गैप है। बी जे आर, बी का नंबर दो है, जे दस होता है और आर का अठारह। तो इस तरह से देखिए आठ आठ का नंबर आ रहा है। सी का तीन थ्री है, के का ग्यारह होता है और एस का उन्नीस होता है। इसमें भी आठ आठ का गैप आ रहा है। तो दोस्तों ये आप तीन से समझ गए होंगे कि आठ आठ का नंबर आ रहा है। तो आंसर में मिलाइए कि किसमें है आठ आठ का गैप है। तो दोस्तों ये सी है, तीसरे का डी आंसर होगा, ई एम यू. देखिए इसमें ऑर्डर चेंज है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। सबरी कार्तिक कौन है? सबरी कार्तिक कौन है? तो दोस्तों एक रग्बी खिलाड़ी। रेलवे का फेवरेट टॉपिक स्पोर्ट्स होता है जनरल अवेयरनेस में, तो आप लोग बिल्कुल इसके करेंट्स तैयार रखिएगा। कुछ अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन है, भ्रम मानसिक तनाव का कारण बनता है। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन में कथन में जो कहे वही सही है, आपको अपना दिमाग नहीं लगाना है बिल्कुल भी, जो कहे वही सही मान लेना है। दूसरा है मानसिक तनाव चिंता का कारण बनता है, निष्कर्ष यह निकलता है कि चिंता एक बीमारी है। अगला है भ्रम चिंता की ओर ले जाता है। दोस्तों तो इसमें से क्या निकलता है आपका जो आंसर है चौथे का बी, केवल निष्कर्ष दो निकलता है। यहाँ बीमारी की तो बात ही नहीं हो रही है दोस्तों, इसमें जो कथन है इसमें बीमारी की बात नहीं हो रही, तो पहला गलत है। भ्रम चिंता की ओर ले जाता है, भ्रम और चिंता दोनों का कार इसमें बताया गया है, तो इस तरह से ऑप्शन आपका बी सही होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, मकर संक्रांति क्या है? तो इसका आंसर नहीं दिया गया था, इसको हटा दिया गया था। चंद्र ग्रहण, फसल काटने का त्यौहार, पतंग महोत्सव, कठपुतली का तमाशा। तो दोस्तों इसे सी होगा, पतंग महोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है मकर संक्रांति के दिन। तो इसका कोई रिजनेबल आंसर नहीं बताया गया, इसलिए इस क्वेश्चन को हटाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पच्चीस कुर्सियों का मूल्य बीस कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ बताइए। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, पच्चीस माइनस बीस डिवाइड बाई बीस या इंटू हंड्रेड, यानी कि five by twenty into hundred, ये चार टाइम्स कटेगा और हंड्रेड कटेगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स। तो पच्चीस माइनस बीस और आपका आंसर आ जाएगा पच्चीस परसेंट। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम, फिर से देखिए कथन का क्वेश्चन है, धर्म हमें अपने जीवन को जीने के मार्गदर्शक सिद्धांत सिखाता है। निष्कर्ष है धर्म जीवन जीने का एक तरीका है। अगला है कि धर्म एक शिक्षक है। तो दोस्तों इसका आंसर जो दिया है तीसरे का ए दिया है, केवल ए तर्क संगत है, शिक्षक की बात नहीं कर रहा है दोस्तों, सिर्फ ये जीवन जीने का एक तरीका बताता है। तो जो कथन में रहे उसी हिसाब से निष्कर्ष आपको निकालना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रीजनिंग का क्वेश्चन है, क्यू के पिता के दामाद, क्यू के पिता बी के दामाद हैं, सी क्यू की बहन है और पी की बेटी है, पी डी की मामी है, पी बी से संबंधित है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा दूसरा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनवरी 1610 में गैलीलियो द्वारा की गई खोज में गैलीलियन के चंद्रमाओं की संख्या कितनी है? तो दोस्तों ये सी, इसका आंसर होगा चौथे का सी। देखिए आंसर में ऑर्डर भी रैंडम दिया है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। दो क्रमागत संख्याओं का लघुत्तम 144 से संख्याएं ज्ञात करिए, तो इसका आंसर होगा 16 और 18।
अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं, शून्य डिग्री सेंटीग्रेड कितने फ़ारेनहाइट के बराबर होगा? तो चौथे का डी है दोस्तों बत्तीस डिग्री। देखिए इसका फॉर्मूला होता है C minus zero upon hundred minus zero, ये सेंटीग्रेड पे होता है equal to F minus thirty two divide by two hundred twelve minus one eighty. तो यहाँ पे जीरो है, ये थर्टी टू के बराबर होगा, ये हंड्रेड जो है टू ट्वेल्व के बराबर होगा और जीरो ये थर्टी टू के बराबर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो अंकों वाली संख्याओं के अंकों का योग नौ है, जब ये जब संख्या में सत्ताईस जोड़ा जाता है तो अंक तो अंकों का स्थान आपस में बदल जाता है, संख्या ज्ञात करें। तो दोस्तों इसका आंसर होगा चौथे का बी, यानी कि थर्टी सिक्स। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम अगला पढ़ते हैं। एक महिला, ये कुछ न्यूमेरिकल्स है, इसको सॉल्व करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं तक रहने देते हैं। सब्स अगर चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। अगर आपको और इसमें के क्वेश्चन चाहिए और सेट चाहिए तो मेरे पास सारे सेट है और उसको मैं फुल्ली सॉल्व करके आपके सामने ला दूंगा।